नमस्कार दोस्तों आपका हमारी यूटूब चैनल पर स्वागत है दोस्तों हम आपके लिए लाइप्रेरी से लेटिट मोस्ट इंपोर्टेंट कुशन लेकर आए हैं जो मोस्ट्री एक्जाम्स में पूशे जाते हैं और जो लोग हमारी चैनल पर न्यूँ हैं वो चैनल को शेयर करेंगे आइससा नममर्ट में किसरेन रिमए इसओं से पहले के बारें बताएंगे यह सरे नंग्याक कि फुलप्रम क्या होती है यह एक इंटरनेशनल इस्टेंडर का कोड होता गया है तो समाचार पत्र पत्रिकाओं और अनिक प्रिकार की इस मीडिया प्रेंट पर इलेक्ट्रोनिक पर प्रिचान करने के विए किया जाता है इनले मतलब इसका साधरान मातदा में हम कहें तो इसका मतलब है आइडेंटिफाई करने के लिए इस नमबर को दिये जाता है इस नमबर की साथा से हम किस के दौरब विश्यत किया गया था yes इसको 1971 में International Standard Organize International Organization for Standrization ISO के दौरब विश्यत किया गया था. अगला है ईयास इसन को किन्स मानक और और कब प्रकास्त किया गया था. अगला है जब एक सामाक्री पाला एक ढबराई के एक से अदिक मीडिया प्रिकार से प्रिकासित हो तो अप्रइक मेडिया प्रिकार को दें आ एक अलग से ISSN नमबर बतमांगला धर्तमान समयमें प्रिंट और रेक्ट्रोनिक संच 돼 कर लिए IP नमबर प्तान के जाथा है पी और इव के रूप में, भी मतलव हुता है प्रिंट और मतलव हुता है इल्रेक्ट equip दॉन के रूप में, ऑर येंट आई येविद fertig तो येंड गहनुद दोको से neiisaim का अंतिम सनक्या क्या हूने की समामना फिलिंग veryा है 0 सी 9 तक होता है या x होता है यैसे इसमें 0 तिहा है इसमें बंग में हो सकता है तरह 2 जाता है थी 9 तक तक हो साथ कुछ भी या तरह एक्स heo सब्सक्राइब एक्स स्टक्रिश्टिरर्क होखंता है panda अगला है भारत में ISN नमबर किस इंसा द्वारप प्रदन किया थे यह इनिस्ट के द्वारप प्रोवाइड किया था है अगला है CCA CCFD प्रोप्रम क्या होते common communication format CCF का और किसा के साइथा से प्रकास्ट विक्सित किया गया था या इनिस्को के दाशाइथा से युनाइस्को मतलब उनाइटे नेशन एज्विकेशन साइन्टिक कल्जियर और और नाइटीन सेवंटीएट में पीजिया और पीजिया और पीजिया के इंतरगात विक्सित किया गया था भागों में प्रकासित किया ँजिए दाऊटले और एक था CCF करतरती संगर कप्रिकास केता 1992 में अगला CCF की अबलिक सरचना किसके अनुरूप है या ISO 2709 के CCF अबलिक के किती भाग होती है चार भाग होती है एक होता है रिकॉर्ट लेविल दूसरा डायरेक्टरी तीसरा डेटा फिल्ड चोथा डिकॉर्ट सेपरिट है ICSUAP की फुक्रम क्या होती है इंटरनेशनल काउंसिल अफ साइंटिक्टिक उनियन एफस्टेक्टिंग पूर्ट वंगला टॉपिक है ISO 2709 ISO 2709 क्या है इसका रिलाव क्या है ISO 279 एक उनियूवर्सल स्टैंडर होता है और यह है पुस्तिकाललி जो चुर्ट को हम्रिकॉर्ट करते हैं उनके यूज के लिए इसका यूज कया आता है और सौपने जो बड़े पुल्ण करके सौप्ट्वेर होते हैं उनमें आयात और निर्यात करने के लिए वैद के लिए आ कि इसधैने करने के लिए अंतारा श्ती प्रड़ु पिर ये टार्पर करना आधन परतान करने के लिए अग्ला है ISO 2709 का परतम एडिशन का वाया था 1973 में 73 ने आया था परतम एडिशन ISO 2709 का शेकेंड रिवाइड डिशन का वाया 80 पन में ISO 2709 को मेंटेन रखता है Technical Committee for Information and Documentation ISO 2709 का नविंतन सन के कौन सा है NCNASO यथी 9.2 1994 में ISO 2709 का नविंतन मानक कौन सा है ISO 2709 का नविंतन मानक है 2709 तुहर आठ है पुस्तकाला कार्ड पर मुद्ध चंकारी को संखते तसब्दों रलने के लिए ISO 2709 को किसने विशित के रहा था आंगरिस पुस्तकाला के हैं रीड कामरम के तसामें ISO 279 को पुस्तकी अविए था ISO के कित्त तत्त है ISO के चाहता था है आपको जानकारी अच्छी लगी हो लिए त्सने बाद आप आपको जानकारी अच्छी लगी हो लिए श्युद्ध भणने बाद आपको जा हो जानकारी नहीं को जानकारी कित्सकी को जाए तत्त